सांसी, बी गरासिया, सी डामोर या डी सहरिया। इसका उत्तर है बी गरासिया। राजस्थान में मीणा व भील के पश्चात तृतीय बड़ी जनजाति गरासिया है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। निम्न में से कौन सी जनजाति ऐसी है जो मकान बनाकर नहीं रहती? इसके ऑप्शंस हैं A Damor, B Sahariya, C Sansi या डी गाड़िया लोहार। इसका उत्तर है डी गाड़िया लोहार। निम्न में से गाड़िया लोहार जनजाति ऐसी है जो मकान बनाकर नहीं रहती। अगला प्रश्न, कथक नृत्य का दूसरा नाम क्या है? इसके ऑप्शंस हैं ए भ्रमरी नृत्य, बी that नृत्य, सी मंगलमुखी नृत्य या डी कल्याणम नृत्य। इसका उत्तर है सी मंगलमुखी नृत्य। कथक नृत्य का दूसरा नाम मंगलमुखी नृत्य है। चलिए अगला प्रश्न, अग्नि नृत्य किस संप्रदाय से संबंधित है? इसके ऑप्शंस हैं ए राम स्नेही, बी जसनाती संप्रदाय, सी दादूपंथी संप्रदाय या डी विश्नोई संप्रदाय। इसका उत्तर है बी जसनाती संप्रदाय। अग्नि नृत्य जसनाती संप्रदाय से संबंधित है। चलिए पांचवा क्वेश्चन देखते हैं। कौन सा नृत्य अंगारों पर किया जाता है? इसके ऑप्शंस हैं ए चरी नृत्य, बी बम नृत्य, सी अग्नि नृत्य या डी अंगारा नृत्य। इसका उत्तर है सी अग्नि नृत्य। अग्नि नृत्य अंगारों पर किया जाता है। चलिए अगला प्रश्न, गौरी नृत्य में शिव मुख्य पात्र होते हैं जिन्हें क्या कहा जाता है? इसके ऑप्शन है आपकी स्क्रीन पर A Mahesh, B Bhole, C Mahadev या डी पूरिया। इसका उत्तर है पूरिया। गौरी नृत्य में शिव मुख्य पात्र होते हैं जिन्हें पूरिया कहा जाता है। चलिए अगला प्रश्न, ये प्रश्न सेकंड ग्रेड 2011 में पूछा गया था। तो ये प्रश्न है, चार बेत जो राजस्थान की प्रचलित लोक गायन शैली है कहाँ की प्रसिद्ध है? इसके ऑप्शन है A Jaisalmer, B Tonk, C Banswara या डी श्री गंगानगर। इसका उत्तर है बी टोंक। चार बेत जो राजस्थान की प्रचलित लोक गायन शैली है वो टोंक की प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
बाबा रामदेव को मुसलमान किसका अवतार मानते हैं? इसके ऑप्शंस हैं ए मोहम्मद पैगंबर, बी मोहम्मद हजरत साहब, सी तल्लीनाथ या डी रामशाह पीर। तो इसका उत्तर है डी रामशाह पीर। बाबा रामदेव को मुसलमान रामशाह पीर का अवतार मानते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। चलिए अगला प्रश्न, गोगा जी की माता का क्या नाम था? तो इसके ऑप्शंस हैं ए केलमदे, बी बाछल, सी मैणादे या डी नेतल दे। तो इसका उत्तर है बी बाछल। गोगा जी की माता का नाम बाछल था। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में ऊंट बीमार होने पर किस लोक देवता की पूजा की जाती है? इसके ऑप्शंस हैं ए गोगा जी, बी पाबूजी, सी तेजाजी या डी हड़बूजी। इसका उत्तर है बी पाबूजी। राजस्थान में ऊंट बीमार होने पर पाबूजी की पूजा की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कपिल मुनि का मेला कहाँ पड़ता है? इसके ऑप्शंस हैं A Kolayat, B Raipur, C Nokha या डी गोगामेड़ी। तो इसका उत्तर है ए कोलायत। कपिल मुनि का मेला कोलायत में भराता है। अगला प्रश्न, हिंदुओं की सामाजिक एवं धार्मिक संस्कृति में कितने संस्कार संपन्न कराए जाते हैं? तो इसके ऑप्शंस हैं ए सोलह, बी अठारह, सी बीस या डी इक्कीस। तो इसका सही उत्तर है सोलह। हिंदुओं की सामाजिक एवं धार्मिक संस्कृति में सोलह संस्कार को संपन्न कराया जाता है। अगला प्रश्न, ऊंट की खाल पर चित्रों का अंकन कौन सी शैली की विशेषता है? इसके ऑप्शंस हैं ए मारवाड़ शैली, बी बीकानेर शैली, सी जोधपुर शैली या डी नाथद्वारा शैली। तो इसका उत्तर है बी बीकानेर शैली। ऊंट की खाल पर चित्रों का अंकन बीकानेर शैली की विशेषता है। अगला प्रश्न, कौन सा चित्रकार नागरी दास के नाम से विख्यात है? तो इसके ऑप्शंस हैं A doctor Fayaz Ali, B Ramlal Singh, C Sawan Singh या डी राय सिंह। तो इसका उत्तर है सी सावंत सिंह। सावंत सिंह नागरीदास के नाम से विख्यात है। अगला प्रश्न, बनी ठनी चित्रकारी किसके द्वारा बनाई गई है? तो इसके ऑप्शंस हैं A Sawan Singh, B Surjan Singh, C Mordhwaj Nihal Chand या डी रामलाल। तो इसका उत्तर है सी मोरध्वज निहाल चंद। बनी ठनी चित्रकारी मोरध्वज निहाल चंद द्वारा बनाई गई। अगला प्रश्न, महाराजा स्कूल ऑफ आर्ट्स की स्थापना कब हुई? इसके ऑप्शंस हैं ए 1931, बी 1836, सी 1850 या डी उन्नीस सौ सैंतालीस।
तो इसका सही उत्तर है बी 1836। महाराजा स्कूल ऑफ आर्ट्स की स्थापना 1836 में हुई। चलिए अगला प्रश्न, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ है? तो इसके ऑप्शंस हैं A Ajmer, B Jaisalmer, C Jodhpur या डी जयपुर। तो इसका सही उत्तर है ए अजमेर। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह अजमेर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चित्तौड़गढ़ का निर्माण किसने करवाया था? तो इसके ऑप्शंस हैं A Chitrangad Maurya, B Sawai Jai Singh, C Sawai Mansingh या डी कुंभा। तो इसका सही उत्तर है ए चित्रांगद मौर्य। चित्तौड़गढ़ का निर्माण चित्रांगद मौर्य द्वारा करवाया गया। अगला प्रश्न देखते हैं हम, राजाओं के मरणोपरांत उनकी याद में बनाए गए स्मारक किस नाम से जाने जाते हैं? इसके ऑप्शन हैं ए राजप्रसाद, बी दरगाह, सी मकबरा या डी छतरी व देवल। तो इसका सही उत्तर है डी छतरी व देवल। राजाओं के मरणोपरांत उनकी याद में बनाए गए स्मारक को छतरी व देवल के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं हम, हवा महल का निर्माण किसने करवाया? तो इसके ऑप्शंस हैं A Sawai Mansingh, B Sawai Pratap Singh, C Sawai Jai Singh या डी सवाई जयसिंह द्वितीय। तो इसका सही उत्तर है बी जवाई सवाई प्रताप सिंह। हवा महल का निर्माण सवाई प्रताप सिंह द्वारा करवाया गया। अगला प्रश्न, आबू स्थित तेजपाल मंदिर में किसकी प्रतिमा स्थापित है? तो इसके ऑप्शंस हैं ए आदिनाथ जी की, बी नेमिनाथ जी की, सी महावीर जी की या डी पार्श्वनाथ जी की। इसका सही उत्तर है नेमिनाथ जी की। आबू स्थित तेजपाल मंदिर में नेमिनाथ जी की प्रतिमा स्थापित है। अगला प्रश्न देखते हैं। ये प्रश्न आरपीएससी हेडमास्टर एग्जाम 2012 में पूछा गया था। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। प्रसिद्ध चौरासी खंभों की छतरी कहाँ स्थित है? तो इसके ऑप्शन है A Kota, B Jhalawar, C Jaipur या डी बूंदी। तो इसका सही उत्तर है डी बूंदी। प्रसिद्ध चौरासी खंभों की छतरी बूंदी में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, त्रिपुरा सुंदरी का मंदिर किस जिले में है? यह प्रश्न सेकंड ग्रेड 2011 में पूछा गया था। इसके ऑप्शन है A Banswara, B Jaipur, C Udaipur या डी राजसमंद। इसका सही उत्तर है ए बांसवाड़ा। त्रिपुरा सुंदरी का मंदिर बांसवाड़ा जिले में स्थित है।
अगला प्रश्न, राजस्थान में ब्लू पोट्री का प्रमुख केंद्र कौन सा है? तो इसके ऑप्शंस हैं A Bikaner, B Dungarpur, C Jaipur या डी जैसलमेर। इसका सही उत्तर है सी जयपुर। राजस्थान में ब्लू पोट्री का प्रमुख केंद्र जयपुर को माना जाता है। चलिए, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपना सुझाव नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, because मैं।